नमस्कार बच्चों, आज हम आपकी पुस्तक व्यवसायिक अध्ययन के दसवें अध्याय का पहला भाग पढ़ने जा रहे हैं। इस अध्याय का नाम है आंतरिक व्यापार। जैसा कि आप सब जानते हैं, व्यापार शब्द का अर्थ होता है वस्तुओं या सेवाओं का लेन देन। अब यह लेन देन किस सीमा में हो रहा है उसके आधार पर इसे या तो आंतरिक व्यापार कहा जाता है या अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। जब हम आंतरिक व्यापार की बात करते हैं तो इसका अभिप्राय होता है किसी एक देश की सीमा के भीतर किया गया लेन देन, इसलिए इसे आंतरिक व्यापार कहते हैं। तो इसका नाम बहुत ही सरल रखा गया है, देश के अंदर, देश की सीमाओं के अंदर होने वाला व्यापार आंतरिक व्यापार कहलाता है। आंतरिक व्यापार दो प्रकार का हो सकता है, थोक व्यापार या फुटकर व्यापार। हम एक एक करके इन दोनों प्रकार के व्यापारों व इनके अंदर आने वाले विभिन्न प्रकारों की चर्चा करेंगे। तो चलिए थोक व्यापार से शुरू करते हैं। जैसा कि आप में से कई लोग जानते होंगे, थोक व्यापार व्यापार का वह स्वरूप है जिसमें व्यापारी बड़ी संख्या में वस्तुओं का क्रय करके फिर उसे क्रेताओं तक पहुंचाते हैं। थोक व्यापारियों को थोक शब्द इसलिए प्रयोग किया जाता है क्योंकि ये एक बड़ी मात्रा में यानी थोक में अपना सामान खरीदते हैं और फिर उसे छोटी-छोटी मात्रा में अपने से आगे आने वाले व्यापारियों को बेचते हैं। जैसा कि आप जानते होंगे, निर्माता से लेके उपभोक्ता तक पहुंचने तक एक वस्तु कई चरणों से गुजरती है। निर्माता वस्तु का निर्माण करते हैं, फिर उसके बाद एजेंट या थोक व्यापारी उसे प्राप्त करते हैं, फिर उसके बाद फुटकर व्यापारी आते हैं और फिर अंत में उपभोक्ता आते हैं। तो थोक व्यापारी जो हैं वो एक प्रकार से निर्माताओं और फुटकर व्यापारियों के बीच एक पुल का काम करते हैं, वो उन दोनों को जोड़ने का काम करते हैं। थोक व्यापारी निर्माताओं से बड़ी मात्रा में सामान खरीद के फिर फुटकर व्यापारियों को बेचते हैं, जो कि फिर उसे आगे अंतिम उपभोक्ताओं तक पहुंचाते हैं। तो निर्माताओं व फुटकर व्यापारियों के बीच एक पुल का काम करते हुए थोक व्यापारी व्यापार की श्रृंखला में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये दोनों तरफ के व्यापारियों यानी निर्माताओं और फुटकर व्यापारियों को बहुत महत्वपूर्ण सेवाएं प्रदान करते हैं। आइए हम एक-एक करके इनकी सेवाओं पर चर्चा करते हैं। यदि हम पहले थोक व्यापारियों द्वारा विनिर्माताओं को दी गई सेवाओं की बात करें तो सबसे पहली बात तो यह निकल कर आती है कि थोक व्यापारियों के होने से निर्माता बड़े पैमाने में उत्पादन कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि निर्माताओं को अपने उत्पादों को बेचने की चिंता नहीं करनी पड़ती। उन्हें पता है थोक व्यापारी उनसे बड़ी मात्रा में वस्तुओं या उत्पादों को खरीद कर ले जाएंगे। इस कारण निर्माता एक बड़ी मात्रा में अपना उत्पादन कर सकते हैं। और आप तो जानते ही हैं, बड़ी मात्रा में उत्पादन करने के अनेक लाभ होते हैं। उससे वो कच्चा माल ज़्यादा खरीदते हैं जो कि उन्हें सस्ता पड़ता है, जिससे उनकी लागत कम होती है, उनकी जो फैक्ट्री का आकार है उसका उपयोग अच्छे से कर पाते हैं। तो इस प्रकार थोक व्यापारियों के होने से निर्माता बड़े पैमाने पर उत्पादन करके अपनी लागत आदि में भी बचत कर सकते हैं। इसके अलावा थोक व्यापारी निर्माताओं के लिए जोखिम भी उठाते हैं, क्योंकि यदि थोक व्यापारी नहीं होते तो निर्माताओं को अपने उत्पादों को अपने ही गोदामों में या अपने पास ही रखना पड़ता, जिसके कारण उन वस्तुओं को कई प्रकार के नुकसान का खतरा होता। लेकिन थोक व्यापारी जब वस्तुओं को निर्माताओं से ले जाकर अपने पास रखते हैं तो उनको होने वाले नुकसान का जोखिम निर्माताओं की जगह थोक व्यापारी उठा लेते हैं। इस प्रकार निर्माताओं का जोखिम थोड़ा कम हो जाता है। तीसरी सेवा है वित्तीय सेवा या वित्तीय सहायता। थोक व्यापारी निर्माताओं को वित्तीय सहायता भी प्रदान करते हैं। अब यह कैसे होता है? यह इस प्रकार से होता है कि थोक व्यापारी दरअसल ज़्यादातर बड़े आकार के बड़े धन संपत्ति वाले व्यापारी होते हैं। तो इस कारण जब ये थोक व्यापारी निर्माताओं से वस्तुएं खरीदते हैं तो वो उसका भुगतान भी नकद में करते हैं। इसकी वजह से निर्माताओं को कभी नगद या पैसे की कमी नहीं होती। उन्हें अपने वस्तुओं की बिक्री के बदले में तुरंत ही पैसे मिल जाते हैं, जिसका उपयोग करके वो अपने उत्पादन को आगे चला सकते हैं। तो इस प्रकार थोक व्यापारी वित्तीय रूप से भी निर्माताओं की सहायता करते हैं। थोक व्यापारियों द्वारा दी गई चौथी सेवा यह है कि वो निर्माताओं को विशेषज्ञ सलाह भी प्रदान करते हैं, क्योंकि थोक व्यापारी सीधे तौर पर और गहरे तौर पर बाजार पर नज़र रखते हैं। वो देखते हैं कि किस प्रकार के वस्तुओं की मांग ज़्यादा है, बिक्री ज़्यादा है, लोगों में उसकी पहचान ज़्यादा है। इस तरह की जानकारियाँ वो निर्माताओं को प्रदान करते हैं, जिससे कि निर्माताओं को अपने वस्तुओं या उत्पादों में सुधार करने या नए प्रकार के उत्पादों का निर्माण करने में सहायता मिलती है। इसके अतिरिक्त पांचवी सेवा के रूप में थोक व्यापारी निर्माताओं की निरंतरता में सहायता करते हैं, क्योंकि थोक व्यापारियों के होने से निर्माताओं को ना तो वस्तुओं के स्टॉक रखने की चिंता करनी पड़ती है, ना ही वस्तुओं की बिक्री की चिंता करनी पड़ती है।
निर्माता केवल अपना ध्यान निर्माण पर देते हैं और जिन भी वस्तुओं का वो निर्माण करते हैं, थोक व्यापारी उनसे उसे खरीद कर बाजार में फैला देते हैं। तो इस कारण निर्माताओं द्वारा निर्मित वस्तुओं की मांग में एक प्रकार की निरंतरता बनी रहती है। उसमें रुकावट या बहुत लंबा अंतर नहीं आता कि आज वस्तुएँ बिकी और फिर कुछ समय तक मांग नहीं होगी, फिर बाद में वस्तुओं की मांग आएगी। इससे निर्माता बच जाते हैं। उन्हें यह एक सुनिश्चित हो जाता है कि उनकी वस्तुएँ निरंतर बाजार में पहुंचेंगी, थोक व्यापारी उनकी सहायता करेंगे वस्तुओं को ग्राहकों तक पहुंचाने में। तो इस प्रकार थोक व्यापारी निर्माताओं के लिए बड़ी महत्वपूर्ण सेवाएँ प्रदान करते हैं, लेकिन उसी के साथ वो अपने से आगे आने वाले फुटकर विक्रेताओं के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि सबसे पहली बात तो यह है कि फुटकर विक्रेताओं को वस्तुओं की उपलब्धता थोक व्यापारियों द्वारा ही होती है। अब फुटकर विक्रेता होते हैं छोटे-छोटे आकार के छोटे दुकानदार, जो सामान्यतः वस्तु प्राप्त करने के लिए निर्माताओं तक या उनके फैक्ट्रियों तक नहीं जा सकते। ऐसे में थोक व्यापारी जब बड़े पैमाने पर वस्तुएँ खरीद के रखते हैं तो एक थोक व्यापारी से कई फुटकर विक्रेता जाकर वस्तुएँ खरीदते हैं। उन्हें वस्तुओं की कमी नहीं होती, वो जब चाहें छोटी-छोटी मात्रा में जाकर वस्तुएँ थोक व्यापारियों से खरीद सकते हैं। तो वस्तुओं की एक निरंतरता और उपलब्धता बनी रहती है। इसके अलावा थोक व्यापारी फुटकर विक्रेताओं को विपणन में भी सहायता करते हैं। विपणन का अर्थ होता है वस्तुओं को ग्राहकों तक पहुंचाना, उन तक उनके बारे में जानकारी देना, प्रचार करना। इसके लिए जो भी सहायता फुटकर विक्रेताओं को चाहिए होती है, चाहे वो पोस्टर लगाना हो, चाहे वो किसी प्रकार की योजना चलाना हो, चाहे वो कोई अन्य गतिविधि हो जिसके द्वारा ग्राहक फुटकर विक्रेताओं तक पहुंचे और सामान खरीदें, ऐसे विपणन गतिविधियों में भी थोक व्यापारी उनकी सहायता करते हैं। तीसरा और एक बहुत ही महत्वपूर्ण काम वो ये करते हैं कि वो फुटकर विक्रेताओं को कई बार साख भी प्रदान करते हैं। फुटकर विक्रेता छोटे विक्रेता होने के कारण कई बार उतनी संपत्ति नहीं रख पाते या उतना धन नहीं रख पाते। ऐसे में यदि कई बार उनके पास धन की कमी भी हो तो अपनी जान पहचान के बल पर वो थोक व्यापारियों से साख प्राप्त कर सकते हैं, यानी उधार खरीद सकते हैं। चौथा कार्य जो थोक व्यापारी करते हैं वह है विशिष्ट ज्ञान प्रदान करना। क्योंकि फुटकर विक्रेता बहुत ज़्यादा विशेषज्ञ नहीं होते किसी वस्तु या बाजार के, जबकि थोक व्यापारियों को निर्माताओं से भी जुड़े होने और बाजार से भी जुड़े होने के कारण वस्तुओं की एक बहुत विशिष्ट सूचना व ज्ञान प्राप्त होता है। वो उस ज्ञान को फुटकर विक्रेताओं तक पहुंचाते हैं, जिसका फायदा फुटकर विक्रेताओं को अपने बिक्री में मिलता है।
वह अंत में फुटकर विक्रेताओं के जोखिम में भी कमी आती है, क्योंकि फुटकर विक्रेताओं को बड़ी संख्या में वस्तुएँ नहीं रखनी पड़ती, ये काम थोक व्यापारी कर देते हैं। तो फुटकर विक्रेता छोटी-छोटी मात्रा में वस्तुओं को खरीद कर रख सकते हैं, उन्हें उन्हें जमा रखने या गोदाम में रखने जैसी जोखिमों को नहीं उठाना पड़ता। थोक व्यापारियों द्वारा फुटकर व्यापारियों को दिया गया पांचवा कार्य या सेवा है जोखिम में भागीदारी। क्योंकि थोक व्यापारी बड़ी मात्रा में वस्तुओं को अपने पास रखते हैं और फुटकर विक्रेताओं को उनसे छोटी-छोटी मात्रा में खरीदने की सुविधा होती है, तो फुटकर व्यापारियों को अपने पास गोदाम आदि रखने की आवश्यकता नहीं होती, वस्तुओं को रखकर उनके खराब होने जैसे जोखिम उठाने की आवश्यकता भी नहीं होती। इस प्रकार थोक व्यापारी फुटकर विक्रेताओं के जोखिम में भी भागीदारी लेकर जोखिम को कम करते हैं। तो हमने देखा कि कैसे थोक व्यापारी निर्माताओं और फुटकर व्यापारियों के बीच की एक महत्वपूर्ण कड़ी है। ठीक उसी प्रकार फुटकर व्यापारी भी व्यापार की श्रृंखला में एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, क्योंकि वो सीधे तौर पर उपभोक्ताओं से जुड़े हुए होते हैं। तो फुटकर व्यापारी उपभोक्ताओं और थोक व्यापारियों या हम कह सकते हैं कि निर्माताओं के बीच की कड़ी होते हैं। एक तरफ है उपभोक्ता, अंतिम ग्राहक, व दूसरी तरफ है बड़े व्यापारी या निर्माता, इनके बीच की कड़ी है फुटकर व्यापारी। ये छोटी-छोटी मात्रा में वस्तुओं को खरीदकर अपने दुकानों में रखते हैं और सामान्यतः फुटकर व्यापारी लोगों के घरों के आसपास ही दुकानें खोलते हैं, जिससे लोगों को कई प्रकार की सुविधाएँ होती हैं। ना केवल लोगों को बल्कि ये व्यापारी थोक व्यापारियों या निर्माताओं के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। तो आइए एक एक करके इनकी द्वारा दी गई सेवाओं पर भी चर्चा करते हैं। यदि हम पहले उत्पादकों या थोक विक्रेताओं की तरफ इनकी सेवाओं की बात करें तो अब थोक विक्रेता या उत्पादक तो खुद हर ग्राहक तक जाकर वस्तुएँ वितरित नहीं कर सकते, वो बड़ी मात्रा में वस्तुओं को लेकर रखते हैं, तो उनके वितरण का कार्य करने में सहायता करते हैं फुटकर व्यापारी। फुटकर व्यापारी थोक विक्रेताओं से वस्तुओं को खरीदकर अपने पास रखते हैं, लोगों के पास पहुंचाते हैं, जिससे कि वस्तुओं के वितरण में सहायता मिलती है। इसके अलावा इनका दूसरा लाभ है व्यक्तिगत विक्रय। फुटकर व्यापारी सामान्यतः उपभोक्ताओं या ग्राहकों से सीधे तौर पर जुड़े होते हैं। वो ग्राहकों से बातचीत करते हैं, उनसे मिलते हैं, उन्हें जानते हैं और वस्तुओं को व्यक्तिगत रूप से बिक्री करने में या विक्रय करने में सहायता करते हैं। जब कोई ग्राहक या उपभोक्ता किसी फुटकर व्यापारी के दुकान पर आता है तो वह व्यापारी उसे बता सकता है कि कौन सी वस्तु उसे खरीदनी चाहिए, कौन सी नहीं खरीदनी चाहिए, या किसमें क्या लाभ और किसमें क्या लाभ नहीं है। इस प्रकार ये व्यापारी वस्तुओं की व्यक्तिगत रूप से बिक्री करने का भी काम करते हैं।
तीसरा फायदा इनका यह है कि ये उत्पादकों या व्यापारियों को बड़े पैमाने पर परिचालन करने में सहायता करते हैं, क्योंकि फुटकर व्यापारी ही हैं जो भले ही छोटी-छोटी मात्रा में, कम मात्रा में सही, लेकिन वस्तुओं को दूर-दूर तक हर ग्राहक या उपभोक्ता तक पहुंचाते हैं। इस कारण थोक व्यापारियों को अपने बड़े पैमाने पर रखे गए स्टॉक की भी बिक्री की चिंता नहीं होती। उन्हें पता है यदि वो बहुत सारा स्टॉक भी लाते हैं तो उसे अनेक फुटकर व्यापारी उनके पास से खरीद कर घर-घर पहुंचाने में सहायता करेंगे। इस कारण थोक व्यापारी बड़े पैमाने पर अपना काम कर सकते हैं। वह अंत में फुटकर व्यापारी बाजार या उपभोक्ताओं से सीधे जुड़े होने के कारण बहुत महत्वपूर्ण सूचनाएँ एकत्रित कर सकते हैं। वह यह बता सकते हैं कि उपभोक्ताओं को क्या चीज़ें पसंद आ रही हैं, क्या नहीं आ रही, उपभोक्ता किस प्रकार की वस्तुएँ चाहते हैं या किस प्रकार की सेवाएँ चाहते हैं। इस तरह की अनेकों सूचनाएँ एकत्र करके यह व्यापारी थोक व्यापारियों या उत्पादकों तक पहुँचा सकते हैं, जिसका फायदा उत्पादकों को अपनी वस्तुओं को बेहतर बनाने में मिलता है। उत्पादकों आदि को दी गई सेवाओं के अतिरिक्त फुटकर व्यापारी उपभोक्ताओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। ये इन्हें निम्नलिखित सुविधाएँ प्रदान करते हैं। सबसे पहला, उत्पादों की नियमित उपलब्धता। उन्हें कहीं दूर जाने की और वस्तुओं की कमी की चिंता नहीं करनी पड़ती, क्योंकि सामान्यतः आसपास कई सारे फुटकर व्यापारी होते हैं। तो जो भी वस्तु उन्हें चाहिए, जो भी उत्पाद उन्हें चाहिए, वह नियमित रूप से उपभोक्ताओं को उपलब्ध होता है। इसके अलावा यदि कोई नया उत्पाद बाजार में आया है तो इसकी सूचना तुरंत फुटकर व्यापारियों के पास आती है। फुटकर व्यापारी उन सूचनाओं को ग्राहकों तक पहुंचाते हैं, या तो बोलकर या किसी पोस्टर या अन्य सूचना माध्यम के द्वारा से। इसके अलावा फुटकर व्यापारी ग्राहकों को कई बार बिक्री के बाद की सेवाएँ भी देते हैं। वस्तुओं की बिक्री के बाद यदि उपभोक्ताओं को किसी प्रकार की समस्या आती है, उन्हें वस्तुओं के उपयोग से जुड़ी कोई सूचना चाहिए या किसी अन्य प्रकार की सेवा चाहिए, तो वो सीधे उस दुकानदार या उस फुटकर व्यापारी के पास जाते हैं जिससे उन्होंने खरीदा है। कई बार फुटकर व्यापारी ही इस प्रकार की सेवाएँ प्रदान करके उपभोक्ताओं की चिंताओं का निवारण कर देते हैं। इसके अलावा इनकी चौथी सेवा यह है कि ये व्यापारी ग्राहकों को चयन के पर्याप्त अवसर प्रदान करते हैं, क्योंकि एक फुटकर व्यापारी के दुकान में एक ग्राहक को कई प्रकार की वस्तुएँ मिल जाती हैं। एक ही श्रेणी की वस्तु के भी कई अवसर उसके पास उपलब्ध होते हैं, वो आसानी से चयन करके वस्तुएँ खरीद सकते हैं। वह अंत में ये उपभोक्ताओं को उधार की सुविधा भी देते हैं, जिससे कि कई बार ऐसे उपभोक्ता जिन्हें किसी प्रकार के पैसे की कमी है, वह कुछ समय के लिए उधार लेकर भी अपनी ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं। तो हमने देखा कि कैसे फुटकर व्यापारी एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, खासकर इसलिए भी क्योंकि वो उपभोक्ताओं से जुड़े हुए हैं। उपभोक्ता जो कि किसी भी व्यापार कड़ी में शायद सबसे महत्वपूर्ण बिंदु होते हैं, उन्हें सेवाएँ प्रदान करके फुटकर व्यापारी भी एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अब आइए हम देखते हैं कि फुटकर व्यापार भी कितने प्रकार का होता है। बच्चों, जब हम इन व्यापारियों के प्रकारों की बात करेंगे तो मैं चाहूँगा कि आप यह भी सोचें कि आपने इस प्रकार के व्यापारी या विक्रेता अपने आसपास कहाँ देखे या किस प्रकार से देखे, क्योंकि ये सभी चीज़ें ऐसी चीज़ें हैं जो हम अपने दैनिक जीवन में बड़े आसानी से अपने आसपास देख पाते हैं। यदि हम इसे उनसे जोड़कर देखेंगे तो हमें इन्हें समझने में भी आसानी होगी। फुटकर विक्रेताओं को दो श्रेणियों में बांटा जाता है। पहला भ्रमणशील फुटकर विक्रेता व दूसरा स्थायी दुकानदार। आज हम भ्रमणशील फुटकर विक्रेताओं पर चर्चा करेंगे। भ्रमणशील फुटकर विक्रेता, जैसा कि इनके नाम से ही स्पष्ट होता है, ये वो हैं जो एक जगह पर स्थिर होकर एक स्थिर दुकान या अपने सामान को एक जगह हमेशा के लिए रखकर नहीं बेचते। ये भ्रमण करते रहते हैं, यानी ये अपने विक्रय स्थल को बदलते रहते हैं। ये सामान्यतः छोटे व्यापारी होते हैं जिनके पास सीमित साधन होते हैं। ये प्रतिदिन उपयोग में आने वाली उपभोक्ता वस्तुओं जैसे कि प्रसाधन सामग्री, फल, सब्जियों आदि का व्यापार करते हैं। ये कई बार लोगों को, ग्राहकों को उनके घरों पर वस्तुएँ उपलब्ध कराने पर भी ध्यान देते हैं और जैसा कि मैंने कहा, इनका कोई व्यापारिक नियत स्थान नहीं होता। ये अपने माल का स्टॉक अपने घर में या किसी अन्य स्थान पर रखते हैं, फिर अपने व्यापार के स्थान को समय-समय पर बदलते रहते हैं। आइए भ्रमणशील फुटकर विक्रेताओं में आने वाले तीन मुख्य प्रकार के विक्रेताओं पर चर्चा करें। सबसे पहले हैं फेरी वाले विक्रेता। फेरी वाले विक्रेताओं को हम सबने हमारे देश में गली कूचों में घूमते हुए देखा होगा। खिलौनों से लेकर सब्जियों से लेकर कई छोटी-छोटी दिनचर्या की वस्तुएँ ये या तो अपने सर पर या किसी ठेले आदि पर रखकर घर-घर जाकर बेचते हैं। इन्हें कई बार आवाज़ें लगानी पड़ती है, ग्राहकों को बताना पड़ता है कि वो उनकी गली या उनके मोहल्ले में आए हुए हैं, जिसे देखकर फिर लोग इनके पास आकर इनसे सामान खरीदते हैं। तो फेरी वाले विक्रेताओं का सबसे बड़ा फायदा तो यह है कि ये सीधे हमारे घर तक आकर हमें वस्तुएँ उपलब्ध कराते हैं। लेकिन इनकी एक कमी यह हो जाती है कि इनके पास हम बहुत अच्छी गुणवत्ता वाले वस्तुओं की उम्मीद नहीं कर सकते। ये हमें सस्ती और छोटी वस्तुएँ निरंतर उपलब्ध करा सकते हैं, लेकिन यदि हम बड़ी वस्तुएँ और अच्छी गुणवत्ता की वस्तुएँ चाहते हैं तो ये शायद हमारे लिए उचित नहीं होंगे।
इसके अलावा दूसरे प्रकार के भ्रमणशील फुटकर विक्रेता हैं सावधिक बाजार व्यापारी। सावधिक बाजारों का भारत के कई शहरों में काफी चलन है। जैसे दिल्ली जैसे शहर में भी अलग-अलग दिनों पर अलग-अलग जगहों पर कुछ विशेष बाजार लगते हैं। चाहे वो मंगलवार को लगने वाला मंगल बाजार हो या बुध बाजार या ऐसे अनेक बाजार हैं जो एक निश्चित अवधि पर लगते हैं। यह हमेशा स्थायी रूप से बाजारों के रूप में स्थापित नहीं होते। यदि एक मंगल बाजार है या मंगलवार को लगने वाला बाजार है तो यदि एक मंगलवार को वह बाजार लगा तो अब वो अगले मंगलवार को लगेगा। ऐसे में इन बाजारों में अपनी दुकान, अपना व्यवसाय लगाने वाले व्यापारी स्थिर रूप से तो नहीं लगा सकते। इस कारण ये एक अस्थिर ढांचा तैयार करके जिस अवधि या जिस दिन वह बाजार लगता है वहां अपने दुकान को लगाते हैं और फिर वह दिन खत्म होने पर वह उसे समेट कर ले जाते हैं, फिर किसी और जगह पर उसे लगाते हैं। तो क्योंकि इनके पास कोई स्थिर जगह नहीं है, ऐसे में ये अपने पास बहुत बड़ी या बहुत महंगी वस्तुएं नहीं रखते, ये भी सस्ती वस्तुएं रखते हैं, वह दिन प्रतिदिन काम आने वाली वस्तुओं में ही लेन देन करते हैं। इसके बाद तीसरे प्रकार के भ्रमणशाली व्यापारी हैं पटरी विक्रेता। पटरी विक्रेता वो विक्रेता होते हैं जो गलियों के कोनों पर या चौराहों पर या बस स्टैंड के पास, रेलवे स्टेशन के पास या ऐसी जगहों पर पटरियों के रूप में अपने दुकान को लगाते हैं जहां सामान्यतः बहुत भीड़ इकट्ठा होती है। जैसा कि मैंने बोला, बस स्टैंड या रेलवे स्टेशन आदि ऐसी जगहें हैं जहां थोड़ी देर के लिए काफ़ी सारे लोग आते हैं। ऐसे में इन विक्रेताओं को अच्छी खासी उपभोक्ताओं की संख्या मिल जाती है। हालांकि इसमें एक समस्या यह होती है कि इस प्रकार के जो भावी उपभोक्ता हैं वो उन जगहों पर लंबे समय के लिए नहीं आते, वो जल्दी में होते हैं या वो चलते फिरते होते हैं, तो कई बार वो ऐसे पटरी विक्रेताओं के पास रुककर सामान नहीं खरीदते। इसके अलावा पटरी विक्रेताओं के पास मिलने वाला सामान या वस्तुएं भी निम्न गुणवत्ता की होती हैं। तो यदि हम एक सामान्य रूप से देखें तो जितने भी भ्रमणशील फुटकर विक्रेता होते हैं, चाहे वो फेरी वाले हों, वो सावधिक बाजार व्यापारी हों या वो पटरी विक्रेता हों, जहां वो एक तरफ हमें सस्ती वस्तुएं प्रदान करते हैं, वो निरंतर वस्तुएं प्रदान करते हैं, जिससे कि ऐसे उपभोक्ता जो कुछ पैसे बचाना चाहते हैं, जो कम कीमत पर वस्तुओं को खरीदना चाहते हैं, उनकी समस्याएं दूर होती हैं। वहीं दूसरी तरफ अच्छी गुणवत्ता वाले बड़ी वस्तुओं को खरीदने वाले क्रेताओं के लिए ये विक्रेता उचित नहीं होते। तो बच्चों, आज हमने आंतरिक व्यापार के अर्थ को जाना व इसके दो मुख्य प्रकारों थोक व फुटकर व्यापार के बारे में समझा। इसके पश्चात हमने फुटकर व्यापार के अंदर आने वाले भ्रमणशील फुटकर व्यापारियों की चर्चा की है।
इस अध्याय के अगले भाग में हम स्थायी दुकानदारों के बारे में चर्चा करेंगे व कुछ अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं से भी आपको अवगत कराएंगे। मैं आशा करता हूं कि आज का यह भाग आपको अच्छे से समझ आया होगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।